चलिए सर अगला टॉपिक क्या है sir? Small company. Sir small company क्या होता है? छोटी कंपनी जो कि कैपिटल और टर्नओवर के मामले में छोटी कंपनी होती है उसे small company कहते हैं। नाम से ही जैसे क्लियर है। तो small company का डेफिनेशन देखेंगे, बड़ा अटपटा डेफिनेशन दे रखा है, जो कि आपका प्राइवेट लिमिटेड, लिमिटेड कंपनी नहीं है, वो small company है। small company की खास बात जो डिसाइड होता है ना उसके सेल्स से और उसके कैपिटल से डिसाइड होता है, ठीक है। एक नंबर सेल्स, एक नंबर कैपिटल, और ये होल्डिंग सब्सिडरी वगैरह भी नहीं बन पाती small company. तो क्या कहता है small company, देखते हैं सर। small company कहता है the companies act provide small company section 2 subsection 85 में क्या कहता है, small company as company other than the public company. ये कोई बात थोड़ी ना हुई कि small company वो है जो कि पब्लिक कंपनी नहीं है, बस सिंपल सी। अब देखिए मेजरली small company वो है जिसका पेड अप शेयर कैपिटल ना 4 करोड़ है और उसकी सेल्स 40 करोड़ रुपए की होनी चाहिए। टर्नओवर यानी सेल्स नॉट एक्सीड सेल्स कितना होना चाहिए आपका, 40 करोड़ से ज्यादा नहीं होना चाहिए। अगर आपका 4 करोड़ से कैपिटल कम है और सेल्स 40 करोड़ से आपका कम है तो आपको बोलेंगे small company. और हाउएवर small company ना सब्सिडरी कंपनी, होल्डिंग कंपनी या सेक्शन 8 कंपनी में रजिस्टर नहीं हो सकता। तो बड़ी सिंपल सी चीज है small company. अब अगर आप small company कैटेगरी में आ जाओगे तो डेफिनेटली आपको फिर से बेनिफिट मिलने वाला है। सर क्या बेनिफिट मिलेगा small company को, देख लेते हैं एग्जेम्पशन। तो पहला बेनिफिट है कि आपको जो बोर्ड मीटिंग है ना, जो साल में 4 करनी होती है नॉर्मली, उस केस के अंदर आपको एटलीस्ट 1 मीटिंग करनी पड़ेगी। बोर्ड मीटिंग कितनी करनी पड़ेगी साहब, 1 बोर्ड मीटिंग और हाफ ईयर कैलेंडर, यानी एक हाफ ईयर कैलेंडर में एक, यानी यानी 2 मीटिंग। मैं ओवरऑल बोलूं यहाँ पे तो आपको 2 मीटिंग करनी है, वही ओपीसी वाली बात आ गई, ठीक है ना। बोर्ड मीटिंग सर ये करना जरूरी होता है। बोर्ड मीटिंग भी एक बहुत बड़ी टेंशन है, सभी लोगों को बुलाना, फिर बिठाना, फिर खिलाना, फिर पिलाना। ऐसे नहीं कि बोर्ड मीटिंग में आ गए, उनको पैसे भी देने पड़ते हैं, टेंशन है। बोर्ड मीटिंग इसलिए कि टाइम टाइम टू पे होता रहेगा तो गड़बड़ी का पता चल जाएगा, कोई गड़बड़ी तो नहीं हो रहा। दूसरा क्या है, एग्जेम्प्टेड मैंडेटरी रोटेशन। आपको रोटेशन ऑडिटर को नहीं करना पड़ेगा। ऑडिटर का रोटेशन क्या होता है सर, आपको हर 5 साल बाद अपने ऑडिटर को बदलना जरूरी हो गया। पहले नहीं था ऐसा, अब नया कानून आ गया है। ऑडिटर कौन होता है, हमारी कंपनी के अंदर अगर कोई गड़बड़ी, कोई फ्रॉड चल रहा है तो वो तो हम छुपा लेंगे, लेकिन गवर्नमेंट कहता है आप एक ऐसे व्यक्ति से अपने खाते को जांच करवाइए जिससे आपका कोई दूर तक लेना देना नहीं है। तो हम ऐसे सीए चार्टेड अकाउंटेंट को ढूंढते हैं जिसका हमें पहले कनेक्शन नहीं था, वो हमारा काम करेगा और वो रिपोर्ट सीधा गवर्नमेंट को दे देगा जाके। तो ऐसे ऑडिटर को अगर 5 साल रखेंगे तो 5 साल बाद तो बहुत घुल मिल जाएंगे, फिर तो फ्रॉड होने के चांसेस हो गए। 5 साल बाद उस ऑडिटर को ही गवर्नमेंट बोलती है हटा दो, दूसरे को लेके आओ। तो इसके अंदर वन पर्सन कंपनी के अंदर ये वाला कॉन्सेप्ट नहीं आता रोटेशन ऑफ ऑडिटर का, ठीक है। Small company not required to provide remuneration.
जो हमारा दूसरी कंपनी अदर कंपनी है वहाँ पे बताना पड़ता है कि इसका रेमुनरेशन मैनेजर का या फिर डायरेक्टर का इतनी सैलरी, रेमुनरेशन का मतलब सैलरी देना होगा। लेकिन यहाँ पे जरूरत नहीं है कि आपको कितना प्रोवाइड करना, डिटेल नहीं, बस आप टोटल अमाउंट बता दीजिए, इनफ है। The auditor of small company not required to report, इसकी जरूरत नहीं है रिपोर्ट देने का, किसका, इंटरनल फाइनेंशियल कंट्रोल। इसके अंदर ना हमारा इंटरनल कंट्रोल होता है। जैसे इंटरनल कंट्रोल क्या होता है, हम आगे ऑडिट वाला भी चैप्टर है उसके अंदर भी हम पढ़ेंगे। तो इंटरनल कंट्रोल क्या होता है, कंपनी के अंदर प्रोसेस। <coughs> जैसे अगर मैं अपने एप्लीकेशन पे कुछ भी कूपन कोड लगाओ और वो अप्लाई हो जाए और आप उसको डिस्काउंट ले सकते हो, कुछ भी लगाओ और वो अप्लाई हो जाए, तब कैसा रहेगा, तब तो लूपहोल्स हो गए, कोई भी बच्चा कुछ भी खरीद लेगा डिस्काउंट कूपन लगा के। तो ऐसे सिचुएशन में क्या करते हैं वो कि यही चेक करते हैं कहीं ऐसे इनका सिस्टम तो नहीं है कि कुछ गड़बड़ी हो, कुछ लूपहोल्स हो, तो वो चेक करने की आवश्यकता नहीं है small company. बड़ी कंपनी में ये सारी चीजें होती है, एक एक चीजों की चेक की जाती है ऑडिटिंग में, तो ऑडिटिंग में पढ़ेंगे वो तो। तो ये क्या था सर हमारा small company. small company एक बार चलिए फिर से फटाफट पढ़ते हैं। small company कैसे डिसाइड होगा सर? small company वो है जो कि पब्लिक कंपनी नहीं है। small company का पेड अप कैपिटल दस, आ, चार करोड़ से ज्यादा नहीं होना चाहिए और चालीस करोड़ से ज्यादा सेल नहीं होना चाहिए। वो सब्सिडरी और नहीं, आ, सब्सिडरी होल्डिंग कंपनी नहीं बन सकता, वन, आ, लाइसेंस कंपनी यानी सेक्शन एट कंपनी नहीं बन सकता। दूसरा सर दो मीटिंग एक से काम चल जाएगा। तीसरा सर आपको अपने जो, अ, रेमुनरेशन है मैनेजर का वो डिसाइड नहीं करना पड़ेगा। उसके साथ साथ आपको इंटरनल कंट्रोल चेक नहीं करना पड़ेगा, ऑडिटर की रोटेशन करने की कोई आवश्यकता नहीं है। तो ये क्या था हमारा overall one person company. Hopefully आपको समझ में आएगा, याद पूरा करना है। टेन ईयर के अंदर भी आपको नोट्स गिवन है और मैं अलग से भी नोट्स दे रहा हूँ सो that आप अच्छे से पढ़ के लिख के आ पाए। इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है कई बार small company क्या होता है। पांच पांच नंबर के सवाल आएंगे और जितना हम लिख रहे हैं ये इनफ है हमारे लिए, ठीक है ना।